Hello friends, आज के इस वीडियो में बताएंगे passport size photo kaise बनाते हैं और passport size photo को प्रिंट कैसे करते हैं। बहुत ही आसान तरीका है, तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने Photoshop को ओपन कर लेना है। Photoshop ओपन होने के बाद इसके बाद आपको फ़ोटो को ओपन कर लेना है। फ़ोटो को ओपन करने के लिए Photoshop को जाना है, यहाँ से मिनिमाइज कर देना है। मिनिमाइज करने के बाद इसके बाद यहाँ देख सकते हैं डेस्कटॉप पे फ़ोटो है, तो इस फ़ोटो को Photoshop में ओपन करना है। तो इस फ़ोटो को माउस से पकड़ना है, माउस का बटन दबा के इस तरह से फ़ोटो को Photoshop में लाना है। लाने के बाद इसके बाद माउस का बटन ला के यहाँ छोड़ देना है, तो आपका फ़ोटो इस तरह से ओपन हो जाएगा। फ़ोटो ओपन होने के बाद इसके बाद इस फ़ोटो को क्लिक करके यहाँ से बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं इस फ़ोटो को passport size photo बनाना है। तो passport size photo बनाने के लिए सबसे पहले इस फ़ोटो को passport size photo में क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के लिए यहाँ से जाना है टूल में, क्रॉप टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। क्रॉप टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद यहाँ ऊपर देखेंगे passport size photo का यहाँ साइज देना रहता है। तो यहाँ पहले से कुछ साइज दिया हुआ है, तो आपको यहाँ जाना है, यहाँ से यहाँ से क्लियर पे क्लिक कर देना है। क्लियर करने के बाद इसके बाद यहाँ देख सकते हैं लिखा विथ, विथ के आगे क्लिक करके आपको यहाँ लिखना है 1.2 इंच यहाँ लिख देना है। इसके बाद यहाँ आगे हाइट है, हाइट के आगे क्लिक करके यहाँ लिखना है 1.5 इंच यहाँ लिख देना है। इसके बाद यहाँ रेजुलेशन है, रेजुलेशन के आगे क्लिक करके यहाँ 300 यहाँ रेजुलेशन यहाँ लिख देना है। इसके बाद माउस का बटन दबा के फ़ोटो को आपको अच्छे से इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। तो हम फोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं। इस तरह से आपको अच्छे से फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ थोड़ा इसको रोटेट कर लेते हैं इस तरह से। इस तरह से आपको अच्छे से फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेना है। इसको और अच्छे से सेलेक्ट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का एरो की से ऊपर नीचे दाएं बाएं इस तरह से आपको अच्छे से सेलेक्ट कर लेना है। फोटो सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड का इंटर बटन दबा देना है, फोटो क्रॉप हो जाएगा। क्रॉप करने के बाद इसके बाद फोटो को आपको जूम कर लेना है। फोटो जूम करने के बाद इसके बाद आपको फ़ोटो को क्लीन करना है। तो फ़ोटो को क्लीन करने के लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोटो में देखेंगे लाइट कम है या बेसी। लाइट कम बेसी करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यम बटन दबाना है। तो मेरे फ़ोटो में लाइट कम है तो यहाँ से हम यहाँ से लाइट बढ़ा लेते हैं। माउस का बटन दबा के अपने फ़ोटो के हिसाब यहाँ से लाइट को बढ़ा लेना है। लाइट बढ़ाने के बाद इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद इस फोटो का लेवल कर लेना है। लेवल करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यल बटन दबाना है। इसके बाद यहाँ से माउस से जाना है, आपको अपने फ़ोटो के हिसाब यहाँ से लेवल कर लेना है। यहाँ से कम बेसी इस तरह से देख सकते हैं, लाइट को यहाँ से सेट कर लेना है।
यहाँ से हम सेट कर लेते हैं इस तरह से। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो कुछ पीला दिख रहा है। यदि आपका फ़ोटो पीला हो या कोई और कलर में हो तो आपको अपने फ़ोटो का कलर बैलेंस कर लेना है। फ़ोटो का कलर बैलेंस करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल बी बटन दबाना है। इसके बाद यहाँ क्लिक करके आपको अपने फ़ोटो को देखकर फ़ोटो का कलर बैलेंस कर लेना है। तो हम अपने फ़ोटो को देखकर फ़ोटो का कलर बैलेंस कर लेते हैं इस तरह से। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो का कलर किस तरह से बैलेंस हो रहा है। इस तरह से आपको अच्छे से अपने फ़ोटो को देखकर फ़ोटो का कलर बैलेंस कर लेना है। कलर बैलेंस करने के बाद इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा पहले फ़ोटो किस तरह से था, अब किस तरह से हो गया। इसके बाद इस फ़ोटो को ब्रश से फ़ोटो को साफ करना है। तो ब्रश से फ़ोटो को साफ करने के लिए आपको टूल में जाना है। यहाँ से आई ड्रापर टूल को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद माउस से आपको कहीं गोरे चेहरे पे इस टूल से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद फिर से टूल में जाना है। यहाँ से ब्रश टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। ब्रश टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद माउस से यहाँ ऊपर जाना, आपको यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद माउस से इसको पकड़ना है, इस तरह से स्क्रॉल यहाँ से करना है। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारा ब्लर में ब्रश आ जाएगा। तो यहाँ से कोई एक ब्लर ब्रश को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद माउस से यहाँ जाना, आप यहाँ देख सकते हैं लिखा ओपेसिटी, ओपेसिटी आपका यहाँ सौ रहेगा तो माउस से सेलेक्ट करके आपको ओपेसिटी यहाँ दस कर लेना है। इसके बाद कीबोर्ड का इंटर बटन दबा देना है। इसके बाद यहाँ आगे फलो है तो फलो सौ है तो सौ रहने दीजिए। इसके बाद जो ब्रश का साइज है, आप अपने कीबोर्ड का दोनों ब्रैकेट से ब्रश का साइज को छोटा बड़ा इस तरह से कर सकते हैं। इसके बाद ब्रश का साइज को छोटा कर लेना है। आपको फोटो को जूम करके माउस का बटन दबा के फोटो को आपको इस तरह से क्लीन करना है, ब्रश को चलाना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। इस तरह से माउस का बटन दबा के फोटो को आप जहाँ क्लीन करना चाहते हैं इस तरह से ब्रश से फोटो को क्लीन कर सकते हैं। तो हम फोटो को क्लीन कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। इस तरह से आपको अच्छे से फोटो को क्लीन कर लेना है। यहाँ देख सकते हैं फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। ब्रश का साइज को छोटा बड़ा करके आप यहाँ देख सकते हैं, छोटा बड़ा करके इस तरह से फोटो को आपको अच्छे से क्लीन कर लेना है।
तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फ़ोटो क्लीन हो गया। यदि आपका फ़ोटो क्लीन नहीं हुआ है, यदि और आप अपने फ़ोटो को क्लीन करना चाहते हैं तो फ़ोटो को क्लीन करने के लिए फिर से माउस से आपको यहाँ ऊपर जाना है, यहाँ इमेज पे क्लिक करना है, इसके बाद यहाँ एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है, इसके बाद राइट साइड में इस तरह से आपको आ जाना है। तो आपको यहाँ सेलेक्टिव कलर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद यहाँ से माउस से पकड़ना है, इसके बाद आपको लेफ्ट साइड में इस तरह से थोड़ा सा यहाँ से बढ़ा लेना है, इस तरह से थोड़ा सा बढ़ा लेना है। इसके बाद माउस से यहाँ रेड पे क्लिक करना है, इसके बाद यहाँ ब्लैक पे क्लिक कर देना है, इसके बाद फिर से यहाँ पकड़ना है, इसके बाद राइट साइड में आपको यहाँ से थोड़ा सा यहाँ से भी दो चार पॉइंट बढ़ा लेना है। बढ़ाने के बाद इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद किसी का आईब्रो भूरा रहता है तो आईब्रो को भी आप ब्लैक कर सकते हैं। आईब्रो को ब्लैक करने के लिए आपको टूल में जाना है, यहाँ अपने माउस का अपने इस पे इस टूल पे राइट बटन क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से बर्न टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इस ब्रश का साइज को भी आपने दोनों कीबोर्ड के ब्रैकेट से छोटा बड़ा इस तरह से कर सकते हैं। इसके बाद माउस का बटन दबा के यहाँ से देख सकते हैं आईब्रो को भी इस तरह से यहाँ से ब्लैक कर सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह से आईब्रो ब्लैक हो रहा है। इसके बाद ब्रश के साइज को बड़ा करके बाल को भी इस तरह से ब्लैक कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो रेडी हो गया। इसके बाद इस फोटो का बैकग्राउंड चेंज करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं सिंपल बैकग्राउंड है, तो सिंपल बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको देख लीजिए टूल में जाना, मैजिक टूल को सिलेक्ट कर लेना है या कीबोर्ड का डब्लू बटन दबा देंगे, मैजिक टूल सेलेक्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं मैजिक टूल सेलेक्ट हो गया। इसके बाद इस बैकग्राउंड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं आपको अच्छे से इमेज को सेलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं सेलेक्ट नहीं हुआ तो कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के आपको अच्छे से इमेज को इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद पीछे आप किस कलर का बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं, तो पीछे का बैकग्राउंड लेने के लिए आपको देख लीजिए टूल में जाना है, यहाँ से टूल में जाना है, आपको देख लीजिए सेट बैकग्राउंड टूल पे यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। आप जो भी कलर बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं यहाँ से क्लिक करके बैकग्राउंड ले सकते हैं। तो मैं इसका बैकग्राउंड वाइट लगाऊंगा, तो यहाँ से कोने, यहाँ कोने में वाइट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड का डिलीट बटन दबा देना है, फोटो का बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो का बैकग्राउंड चेंज हो गया। इसके बाद चेंज करने के बाद इसके बाद इस सिलेक्शन को हटाना है, कीबोर्ड का कंट्रोल डी बटन दबा देना है, सिलेक्शन हट जाएगा।
इसके बाद इस फोटो के चारों तरफ से बॉर्डर लगाना है। तो फोटो का चारों तरफ से बॉर्डर लगाने के लिए आपको इमेज को सिलेक्ट कर लेना है। कीबोर्ड का कंट्रोल ए बटन दबा देंगे, पूरा इमेज इस तरह से सिलेक्ट हो जाएगा। सिलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको यहाँ माउस से जाना है, आपको देख लीजिए यहाँ एडिट पे ऊपर यहाँ क्लिक करना है। इसके बाद नीचे आ जाना है, यहाँ स्ट्रोक पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ इनसाइड पे सबसे पहले इनसाइड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको देख लीजिए यहाँ कलर पे क्लिक कर देना है, आप किस कलर का बॉर्डर लगाना चाहते हैं। तो यहाँ ब्लैक लेंगे बॉर्डर को, यहाँ से ब्लैक पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। इसके बाद आपको देख लीजिए यहाँ क्लिक करके आप कितना मोटा पतला बॉर्डर को रखना चाहते हैं। तो यहाँ से हम दो पिक्सल को कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो के चारों तरफ से बॉर्डर लग जाएगा। इस सिलेक्शन को हटा देंगे, कीबोर्ड का फिर से कंट्रोल डी बटन दबा देना, सिलेक्शन हट जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो के चारों तरफ से इस तरह से बॉर्डर लग जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो बन के रेडी हो गया। इसके बाद इस फोटो को प्रिंट करना है। तो प्रिंट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल एन बटन दबाना है, एक न्यू पेज ले लेना है, कंट्रोल एन बटन दबाना है। इसके बाद आपको देख लीजिए यहाँ लेटर पे क्लिक करना है। इसके बाद अपने यहाँ से पेपर साइज को सिलेक्ट कर लेना है। तो फिलहाल मैं यहाँ से ए फोर को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ए फोर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद माउस से जाना है, इस पेज को पकड़ना है, इस तरह से पेज को साइड में कर देना है। इसके बाद इस फोटो को इस पेज पे मूव करना है। तो मूव करने के लिए आपको मूव टूल को सिलेक्ट कर लेना है, कीबोर्ड का we button दबा देंगे, मूव टूल सेलेक्ट हो जाएगा। मूव टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद इस फोटो पे क्लिक करके माउस का बटन दबा के इस पेज पे लाके इस इमेज को छोड़ देना है। छोड़ने के बाद इसके बाद इस पेज को यहाँ से क्लिक करके बड़ा कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस इमेज पे क्लिक करके, तो आप यहाँ देख सकते हैं इस इमेज पे चारों तरफ से इस तरह से सिलेक्शन आ रहा है। यदि आपकी इमेज पे इस तरह से सिलेक्शन नहीं आ रहा है तो आपको देख लीजिए यहाँ जाना है, ऊपर आपको यहाँ ऑटो सेलेक्ट लेयर पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर भी आपको क्लिक कर देना है, तो आपके इमेज पे इस तरह से सिलेक्शन आ जाएगा। इसके बाद इस इमेज को पकड़ेंगे, यहाँ कोने में साइड में रख देंगे। इसको और अच्छे से सेट करने के लिए फिर से आपको अपने कीबोर्ड का एरो की से इस तरह से आपको इमेज को सेट कर लेना है। सेट करने के बाद इसके बाद हम जूम कर लेते हैं, इस पेज को जूम कर लेंगे। इसके बाद यहाँ और फोटो बनाना है, तो और फोटो बनाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट अल्ट बटन एक साथ दबाना है। इसके बाद इस इमेज को माउस पकड़ के इस तरह से खींचना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं, फिर से खींचेंगे इस तरह से, तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से बहुत सारा फोटो बनेगा। आप जितना फोटो बनाना चाहते हैं इस तरह से बहुत सारा फोटो बना सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं सिक्स फोटो को बना लेता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यदि और आप फोटो बनाना चाहते हैं तो इन फोटो को आपको सिलेक्ट कर लेना है। कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के माउस का बटन दबा के इस फोटो को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से फोटो को सिलेक्ट कर लेना है।
आप यहाँ देख सकते हैं फोटो सेलेक्ट हो गया। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल ई बटन दबा देना है, फोटो मर्ज हो जाएगा। इसके बाद मर्ज करने के बाद इसके बाद फोटो को हम जूम माइनस कर लेते हैं, इस पेज को जूम माइनस कर लेते हैं। इसके बाद फिर से आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट अल्ट बटन दबाना है, फिर से इस इमेज को माउस पकड़ के इस तरह से खींचना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं नीचे और सारा फोटो बन जाएगा। आप जितना फोटो बनाना चाहते हैं इस तरह से फोटो बना सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह से मेरा फोटो बन के रेडी हो गया। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो बन के रेडी हो गया है। इसके बाद इस फोटो को प्रिंट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल पी बटन दबाना है। इसके बाद आपको यहाँ प्रिंट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ प्रोसेट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अपने प्रिंटर को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, जिस प्रिंटर से प्रिंट करना चाहते हैं प्रिंटर को सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ प्रॉपर्टीज पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ से अपने पेपर को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ स्टैंडर्ड पे क्लिक करेंगे, यहाँ से अपने हाई क्वालिटी को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ से भी ओके कर देंगे, आपका फोटो बहुत आसान तरीके से प्रिंट हो जाएगा।